विदायक बनने के बाद से ही विदायक चंद्रदेव राय सरकार की योजनाओं को लेकर लगतार कर रहे जनसंपर्क। दिनेज देवांगन सही कारेकरताओं के साथ ग्राम बरपाली पहुँचे जहां लोगों ने उनका जोरदार स्वागत किया। करज माफी की बात पर गलत राजनीती करने एवं लोगों को बरगलाने वालों पर जम कर हमला बोला। क्लिपर 28 के लिए कसडोल से प्रकाश यादव की रिपोर्ट। करज माफी करने किसानों का जिसमें अभी सिर्फ सहकारी बैंक और ग्रामीर बैंक कहीं कर्ज माफ हुआ है और राष्टी कित बैंक नहीं हुआ है इस समन कुछ कहना चाहेंगे। मैं तो एकीठो बात करहूँ अब कुछ लोगन मने में राजनीती करा थे। किसान मन के करजा माफ कैसे होई दस दिन में इस्थिपा दे दिहां का केक मंत्री कहें। अब करजा माफ होगे इस्थिपा नहीं दिज। अब एक कहा थे कि सबो करजल माफ कर। किसान मन के करजा माफ होई खातू कचरा के। करजा माफ है। और टेक्टर लेवा तुमन लेवा मैं करजल शुठू का कही। तो संसार टेक्टर लिए। तो बड़े बड़े उद्योग पतिक बात करता था राजनीती वाला बात लला था यह साब लोगन मन जनतालव तक ब्रमीत करा थे। हमार राहूल गांदी जी कह रही से दस दिन के भीतार हम किसान मन के करजा माफ कर वो आज 36 गड़ के 16 लाग से अधिक किसान के करजा माफ हो है। पंद्रह हजार से अधिक करजा माफ हो है। आज 36 गड़ के जनता खूस है। 36 गड़ के जनता मनला कह रहे हैं कि 25 सो रुपे कुंटल में धान खरीद वो आज 36 गड़ में जो कहन सो करके दिखाएं। माननी भुपेस बगेल जी के सरकार, माननी टीयस बाबा जी के गोशना पत्र, 36 गड़ के मंदल जी के ये सासिक निड़ा हैं जो आज 36 गड़ के जनता देखा थे। जरुत निए हम 36 गड़ के जनता जाना थे, योकर सरकार चला थे, गरीब मन के सरकार चला थे, किसान मन के सरकार चला थे, यहां के युवा महिला मन के सरकार चला थे, आदिवासी मन के जमीन दिवाय के काम करे हैं, ये 36 गड़िया मन खुताल है, खुस है।